अमेरिका के Alaska Airlines के प्लेन की खिड़की 16,000 फीट की ऊंचाई पर अचानक टूट गई। विमान में एक सौ चौहत्तर यात्रियों के अलावा छह क्रू मेंबर्स भी सवार थे। हजारों फीट की ऊंचाइयों पर विमान की खिड़की टूटने से कैबिन का दबाव कम हो गया। ऑक्सीजन मास्क यात्रियों के पास नीचे गिरने लगे। विमान में हड़कंप मचते ही पायलट ने Portland अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आपातकालीन लैंडिंग की। फिलहाल किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। Alaska Airlines का ये विमान अमेरिका के ओरेगोन राज्य के Portland से ओंटारियो कैलिफोर्निया जा रहा था। ये flight 1282 Portland international airport से शाम को करीब चार बजकर बावन मिनट पर रवाना हुई। ये एयरक्राफ्ट शाम को साढ़े पाँच बजे फिर से Portland पर लौट आया और सुरक्षित तरीके से इमरजेंसी लैंडिंग की। अमेरिका के फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने एक बयान में कहा था कि चालक दल को दबाव के संकट का सामना करना पड़ा। अब इस मामले की पूरी तरीके से अमेरिका जांच कर रही है। बताया जा रहा है कि ये विमान बोइंग कंपनी का 737 मैक्स 9 था। यही नहीं, ये एकदम नया था और अक्टूबर महीने में ही इसे एयरलाइंस को सौंपा गया था। उधर विमान बनाने वाली कंपनी बोइंग ने ट्वीट किया है कि Alaska Airlines की उड़ान A S one two eight two से जुड़ी घटना के बारे में जानकारी मिली। हम अधिक जानकारी इकट्ठा करने के लिए काम कर रहे हैं और अपने एयरलाइन से संपर्क में हैं। बोइंग की एक तकनीक टीम जांच में सहयोग के लिए तैयार है। Alaska Airlines की गिनती अमेरिका की दिग्गज एयरलाइंस में होती है। इसकी स्थापना 1932 में मैग्जी एयरवेज के नाम से हुई थी। कंपनी में 16,000 से ज़्यादा कर्मचारी काम करते हैं और ये उत्तरी अमेरिका की पांचवी सबसे बड़ी एयरलाइंस है। पांच देशों के 120 से भी ज़्यादा जगहों पर एयरलाइंस विमानों का संचालन करती है। एयरलाइंस के बेड़े में मुख्य तौर पर बोइंग 737 सीरीज के विमान ही होते हैं।